हे गाइस, स्वागत है आप सभी का the Master Saheb पे। दोस्तों, आज की जो वैकेंसी हमारी आई है, ये वैकेंसी हमारी आई है government engineering college यानी कि gec bhojpur से, जो कि आरा में है। और सबसे बड़ी बात है दोस्तों कि इस वैकेंसी में बहुत सारी सीट्स हैं, बहुत सारे डिपार्टमेंट्स हैं। अलग-अलग डिपार्टमेंट्स में, डिफरेंट डिफरेंट डिपार्टमेंट्स में ये आपको, अ, ये वैकेंसी है। और इसमें सबसे अच्छी बात है कि तीन post हैं। पहला post है guest assistant professor का, ठीक है, और दूसरा post है आपको guest technical assistant का, और तीसरा post है आपको वर्कशॉप instructor या आप बोल सकते हैं guest instructor का। तो ये तीन post आपके पास अवेलेबल है इस, अ, भोजपुर वाले, अ, इंजीनियरिंग कॉलेज में। दूसरा चीज़ है कि इसका क्या इंटरव्यू, इसमें सिर्फ एक बात जान लीजिए कि सिर्फ और सिर्फ इंटरव्यू का प्रावधान है कि इंटरव्यू आप दीजिए और जॉब लीजिए। दूसरी चीज़, इनके लिए किन-किन डॉक्यूमेंट्स की ज़रूरत पड़ेगी वो आपको जानना है। इसके लिए लास्ट डेट क्या होगा या डायरेक्ट जाके इंटरव्यू देना है हमें, उसको समझना है। दूसरी चीज़ है कि किन-किन डिपार्टमेंट्स के लिए है, क्वालिफिकेशंस क्या होगा, ये सारी जानकारी मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा, ठीक है। और इसका जो नोटिफिकेशन है वो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाएंगे, वहाँ पे आपको भी जानकारी और भी जानकारी आपको मिलेगी। मैं वीडियो में बताऊंगा कि ये जो नोटिफिकेशन है आपको कहाँ से डाउनलोड करना है, कहाँ से आपको ऑथेंटिक चीज़ यानी कि ओरिजिनल रियल चीज़ मिले, क्योंकि बहुत सारी फेक, अ, एम्प्लॉयमेंट्स की न्यूज़ जो है चलती रहती हैं, ठीक है। तो मैं आपको बताऊंगा ये कहाँ से मिलेगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम अपना वीडियो। दोस्तों, ये जो वैकेंसी आई है ये government engineering college Bhojpur Ara की है, जिसका यहाँ पे एड्रेस दिया हुआ है south east Ram, Ramna road near Maharaja college, ठीक है। अब इसमें ये एडवर्टीजमेंट नंबर है gec bhojpur 2023-24 1, ठीक है, ये आपका एडवर्टीजमेंट नंबर है। दूसरा यहाँ पे इन्होंने ये बताया है कि यहाँ पे वॉक इन इंटरव्यू कराया जा रहा है, किसके लिए, guest assistant professor के लिए, ठीक है। Guest assistant professor के लिए वॉक इन इंटरव्यू करा रहे हैं। यहाँ पे देख लीजिए guest assistant professor है, और दूसरा है आपको guest technical assistant है और guest instructor है, जैसा कि मैंने आपको पहले बताया। अब देखिए कि यहाँ पे तीनों post दिया हुआ है, guest assistant professor का, guest technical assistant का और गेस्ट हमारा instructor का। तो ये post है और ये करंट जो एकेडमिक सेशन चल रहा है 23-24 उसके लिए है। अब यहाँ पे एक चीज़ और समझ लेना आपको कि इंटरेस्टेड और एलिजिबल कैंडिडेट हैं वो अपियर करेंगे वॉक इन इंटरव्यू में। क्या-क्या डॉक्यूमेंट यहाँ पे मांगा जा रहा है, with all their original academic certificate, जितना भी आपके पास एकेडमिक सर्टिफिकेट है वो सारा होना चाहिए आपके पास, ठीक है।
यानी कि टेंथ से लेके बीटेक, एमटेक, डिप्लोमा, आईटीआई जिसके लिए जो एलिजिबल है उसका सारा ओरिजिनल एकेडमिक सर्टिफिकेट आपको लेना होगा। कैटेगरी सर्टिफिकेट, आप किस कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, रेसिडेंशियल सर्टिफिकेट, ठीक है। अब इसमें देखिए रेसिडेंशियल कैटेगरी क्यों मांगा गया है, क्योंकि इसमें जो बिहार के रहने वाले हैं उनको जो आरक्षण है वो ईबीसी का, वो या B C one, B C two जो भी आरक्षण है वो यहाँ पे as per the state government के हिसाब से लागू होगा, ठीक है। जो जनरल वाले हैं वो बाहर वाले हैं तो उनके लिए कैटेगरी की आवश्यकता नहीं है या रेसिडेंशियल की, लेकिन रेसिडेंशियल सर्टिफिकेट उनको चाहिए जो बिहार के रहने वाले हैं खासकर। अगर आप बाहर से भी अगर इंटरव्यू देने आ रहे हैं तो भी आप अपने यहाँ का रख लें, ठीक है, उस डॉक्यूमेंट रहेगा तो कोई इशू नहीं है। उसके बाद ये इतना ओरिजिनल आपको चाहिए। उसके बाद हार्ड कॉपी ऑफ सीवी, जो आपका करिकुलम वाइटे जिसको बोलते हैं उसका हार्ड कॉपी, दो set photo copies of original document certificate, यानी जितनी डॉक्यूमेंट्स का भी मैंने बात की है उन सब का दो सेट फोटो कॉपी आपको करा लेना है, ठीक है, और एक ओरिजिनल, यानी तीन सेट आपके पास होना चाहिए, एक ओरिजिनल और दो जेरोक्स, और दो रिसेंट पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ होना चाहिए। तो ये इतना सारा डॉक्यूमेंट्स आपको यहाँ पे बताया गया है कि आपके पास ओरिजिनल एकेडमिक सर्टिफिकेट होना चाहिए, कैटेगरी सर्टिफिकेट होना चाहिए, रेसिडेंशियल सर्टिफिकेट होना चाहिए, हार्ड कॉपी ऑफ सीवी होना चाहिए, और इन सब का दो सेट आपको क्या कराना है, फोटोकॉपी कराना है, और दो पासपोर्ट साइज फोटो। तो ये हो गई डॉक्यूमेंट्स की बात। अब आते हैं पोस्ट कौन सा होगा, सब्जेक्ट डिपार्टमेंट क्या है, एकेडमिक क्वालिफिकेशन क्या है, डेट और टाइम इंटरव्यू क्या होगा, और कहाँ पे ये इंटरव्यू कंडक्ट होगा। जनरली जहाँ कॉलेज होता है वहीं होता है, लेकिन इस केस में यानी कि इस इंजीनियरिंग कॉलेज का इंटरव्यू कहीं और होगा, वो अभी मैं आपको आगे वीडियो में बताऊंगा कि इसका इंटरव्यू भोजपुर में नहीं होगा। चलिए अब आते सबसे पहले हम लोग डिस्कस करते हैं किसके बारे में, guest assistant professor के बारे में। तो guest assistant professor इनको चाहिए फिजिक्स के लिए, केमिस्ट्री के लिए, मैथ्स के लिए, बायोलॉजी के लिए और मैनेजमेंट के लिए, ठीक है। ये जो क्वालिफिकेशन है एआईसीटी और DST department of science technology के नॉर्म्स के हिसाब से है। इसका इंटरव्यू एक सितंबर 2023 को है, ठीक है। अब देखिए जो नॉर्म्स है वो आप डाउनलोड करके देख भी सकते हो, और मैंने पिछले बहुत मेरी जितनी भी वीडियोस हैं उसमें मैंने नॉर्म्स अक्सर किसी न किसी वीडियो में ज़रूर बता रखा है, ठीक है, कि मास्टर्स डिग्री मिनिमम होना चाहिए। अगर आप फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ, बायोलॉजी हैं या मैनेजमेंट है तो आपके पास एमबीए या मास्टर डिग्री उस रिस्पेक्टिव सब्जेक्ट से होना चाहिए। अगर आप नेट क्वालिफाइड हैं या आपके पास पीएचडी है तो प्रीफरेंस पहले आपको मिलेगा, ठीक है। चलिए अब बात करते हैं guest technical assistant की। तो दोस्तों guest technical assistant के लिए बहुत अच्छा वैकेंसी है। Guest technical assistant के लिए आप फिजिक्स के लिए आया, केमिस्ट्री के लिए आया, फॉर साइंस सब्जेक्ट ग्रेजुएट होना चाहिए विद फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथमेटिक्स से कम से कम हो गया। और गेस्ट जो आपका electrical engineering, civil engineering, mechanical engineering, computer science engineering, इसमें आपको तीन साल का डिप्लोमा होना चाहिए। किसमें? technical assistant बनने के लिए मिनिमम क्वालिफिकेशन है।
इसके ऊपर अगर आपके पास बीटेक है तो आपको हो सकता है प्रीफरेंस वहां पे मिलेगा, ठीक है। तो आपको तीन साल का डिप्लोमा होना चाहिए, डिप्लोमा प्लस बीटेक है तो अच्छी बात है, ठीक है। इसका इंटरव्यू दो नौ दो हज़ार तेईस को होगा, ठीक है, यानी कि दो सितंबर दो हज़ार तेईस को। तो ये सारा क्लियर कर दिया गया है। अब आइए हम guest instructor की बात करते हैं और इसी में हम बात करते हैं कि ये इंटरव्यू कहाँ होगा। तो guest instructor के लिए टर्नर की बहाली, टर्नर चाहिए, मैकेनिक्स चाहिए, फिटर चाहिए, कारपेंट्री और वेल्डर, ये पांच है। अब इसमें है दो साल का आईटीआई कम से कम होना चाहिए और एक साल का अप्रेंटिसशिप या एक साल का वर्क एक्सपीरियंस ये कम से कम होना चाहिए, ठीक है। इसका इंटरव्यू होगा चार सितंबर 2023 को। और इंटरव्यू कहाँ होगा? तो दोस्तों इंटरव्यू होगा Bakhtiyarpur college of engineering, champapur, दे, dedaur, Bakhtiyarpur में, यानी Bakhtiyarpur engineering College में इसका इंटरव्यू होगा। किसका? government engineering College जो भोजपुर आ रहा है उसका जो ये बहाली डिस्कस हो रहा है ये होगा आपको Bakhtiyarpur college of engineering में ये आपकी बहाली होगी, ठीक है। ये सारी बात इन्होंने बता दिया है। बाकी यहाँ पे ये दे दिया गया है कि for advertisement based on departmental संकल्प नंबर इतना, डेट यहाँ पे दे दिया गया है। फर्दर डिटेल के लिए आप इसका वेबसाइट दिया हुआ है या इंफॉर्मेशन जो आप देख रहे हैं ये इस वेबसाइट पे भी अवेलेबल है, ये प्रिंसिपल साहब का है, ठीक है। तो ये बात हो गई टोटल। अब मैं आपको लेटर दिखा देता हूँ, जो लेटर प्रिंसिपल साहब ने इशू किया है वो लेटर यहाँ पे ये है जिसमें वही सब बातें लिखी हुई हैं जो मैंने अभी आपके साथ डिस्कस किया, सारी बातें वही हैं। अब इसमें एक चीज़ है कि जो यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शंस है वो मैं आपको दिखा देता हूँ। पहला इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन दिया गया है कि इसेंशियल क्वालिफिकेशन एआईसीटी के जो ऑलरेडी बता दिया गया है, पीएचडी और नेट क्वालिफाइड कैंडिडेट को प्रीफर किया जाएगा। ये मैंने पहले बताया कि अगर आपके पास नेट और पीएचडी है तो पहले प्रीफरेंस आपको मिलेगा। रिटायर्ड प्रोफेसर अगर कोई है तो उनको भी प्रीफरेंस मिलेगा। और ये जो बहाली हो रही है ये प्योरली टेम्पोररी है, रिनोमेशन बेस्ड है, आपके क्लास के हिसाब से आपको पैसा मिलेगा। रिनोमेशन जो पैसा है आपका वो आपको जो है एग्जिस्टिंग रूल के हिसाब से ही मिलेगा, जो नॉर्म्स है। उसके बाद इंस्टीट्यूट के पास ये अधिकार होगा कि ये पार्शियली या पूरी तरीके से एडवर्टीजमेंट को विड्रॉ कर सकते हैं, यानी कि कैंसिल कर सकते हैं। ये जो सर्विसेज है guest instructor का या जो भी बहाली हो रही है वो आपको कभी भी हटाया जा सकता है बिना नोटिस के, अगर आपकी जो वर्क है वो असंतुष्ट हो जाए या अनसेटिस्फैक्ट्री हो जाए तो आप उसके लिए कोई भी क्लेम नहीं कर सकते हैं। अभी जो आप इंटरव्यू देने जाएंगे उसके लिए आपको कोई भी टी ए डी ए नहीं दिया जाएगा। रिजर्वेशन जो है एज पर द गवर्नमेंट के हिसाब से लेटर नंबर यहाँ पे दिया गया उसके हिसाब से मिलेगा। फर्दर डिटेल के लिए gec bhojpur, ये प्रिंसिपल साहब का साइन है, ठीक है। तो ये आपका हो गया। अब देखिए इसके लिए क्या है कि ये जो डेट्स दिया गया इस डेट्स में आपको दस बजे से पहले आपको पहुंच जाना है वहां जहां पे इंटरव्यू होना है। इंटरव्यू कहाँ होना है फिर से मैं बता देता हूँ, इंटरव्यू होना है आपको Bakhtiyarpur college of engineering में, ठीक है। यहाँ पे डेट्स दिया हुआ है assistant professor का, टेक्निकल का, और यहाँ पे सबके लिए जो एकेडमिक क्वालिफिकेशन है वो सारी चीजें दी हुई हैं। ये मिनिमम एकेडमिक क्वालिफिकेशन है, इससे ज्यादा अगर आपके पास कोई क्वालिफिकेशन इसके साथ साथ तो उसमें आपको प्रीफरेंस मिलेगा, ठीक है। तो इंटरव्यू दीजिए, जरूर दीजिए।
ठीक है, ताकि इससे आपको एक्सपीरियंस भी होगा कि इंटरव्यू में कैसे सवाल पूछे जाते हैं, कैसे बैठा जाता है, किस तरीके का आपका उस समय प्रेजेंस होता है, ये भी आपको सीखने को मिलेगा। ठीक है, तो इसको ज़रूर दीजिए। और दूसरी चीज़ कि ये जो बहाली है बहुत बड़ी बहाली है, इसको आप जो है अगर आप इस चीज़ में एलिजिबल नहीं है तो अपने जानने वालों तक ज़रूर पहुंचाइए ताकि वो इसका फ़ायदा उठा सकें। अब ये एडवर्टीज़मेंट आप डाउनलोड कहाँ से कर सकते हैं, तो ये एडवर्टीज़मेंट आप वेबसाइट पे भी जाकर डाउनलोड कर सकते हैं या इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, ठीक है, मेरा टेलीग्राम का लिंक दिया हुआ है, टेलीग्राम लिंक। इस टेलीग्राम लिंक पे आप जाएंगे तो आपको वहां पे ये पीडीएफ फाइल में आपको ये मिल जाएगा, जहां से आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है, तो डाउनलोड कर सकते हैं इसको। डॉक्यूमेंट्स के बारे में सारी बातें मैंने उसमें बता दी हैं, डॉक्यूमेंट्स को पूरा ले लीजिएगा और वेल फॉर्मल ड्रेस में जैसे आप इंटरव्यू देते हैं सारे लोग जानते हैं, उस चीज़ को पूरा मेंटेन कीजिए। बाकी कोई वैकेंसी अगर इसी तरह आती रहेगी तो मैं डालता रहूँगा। हमारा वीडियो थोड़ा आने में लेट होता है क्योंकि जो ओरिजिनल वैकेंसी आती है मैं सिर्फ उसी को अपडेट करता हूँ। ठीक है, तो मैं कोशिश करूँगा कि जो वैकेंसी है कोई छूटे नहीं और आप तक आसानी से पहुँचे। तो इसी तरह वीडियो को लाइक करते रहें, शेयर करते रहें, अपना प्यार बनाए रखें। Thank you very much.